अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपकी हिंदी की टीचर यह वीडियो तीसरी कक्षा के बच्चों के लिए है। इससे पहले वीडियोस में मैंने आप लोगों को शब्द कैसे बनता है ये सिखाया है। अक्षरों को मिलाकर शब्द बनता है। आज हम उन्हीं शब्दों को दोहराएँगे और उन शब्दों से वाक्य कैसे बनता है ये सीखेंगे। तो पहले हम दो अक्षर वाले शब्द को दोहराएँगे। दोहराना मतलब रिवाइज करेंगे। देखते हैं, घ, र। घ एक अक्षर है, र एक अक्षर है, आप लोग को ये बात पता है। और जब हम इन दोनों अक्षरों को मिलाए तो क्या बना? घर। घर क्या है? शब्द। उसी तरह कुछ और शब्द देखते हैं। प, र, पर, व, न, वन, र, स, रस, ब, स, बस, ज, ग, जग, फ, ल, फल, न, ल, नल, र, थ, रथ, फ, न, फन, घर, पर, वन, रस, बस, जग, फल, नल, रथ, फन। अब हम पढ़ेंगे वाक्य। वाक्य को क्या कहते हैं? सेंटेंस। वाक्य कैसे बनता है? शब्दों को मिलाकर। जैसे हम अक्षरों को मिलाते हैं तो क्या बनता है? शब्द। उसी तरह जब हम शब्दों को मिलाते हैं तो क्या बनता है? वाक्य। मैंने दो अक्षर वाले शब्दों को इस्तेमाल करके वाक्य बनाया है, देखते हैं। बस पर चढ़, नल पर जल भर, फल चख, अब घर पर चल, यह जग रख। एक बार फिर से, बस पर चढ़, नल पर जल भर, फल चख, अब घर पर चल, यह जग रख। अब हम तीन अक्षर वाले शब्द को दोहराएँगे, देखते हैं। क, ल, श। क एक अक्षर है, ल एक अक्षर है, श एक अक्षर है। जब हमने इन तीनों अक्षरों को मिलाया तो क्या बना? कलश। कलश क्या है? शब्द। उसी तरह कुछ और शब्द देखते हैं। क, ल, म, कलम, न, ह, र, नहर, म, ट, र, मटर, ब, त, ख, बतख, स, ड़, क, सड़क, न, म, क, नमक, ब, र, फ, बर्फ, ब, ट, न, बटन, क, म, ल, कमल।
कलश, कलम, नहर, मटर, बतख, सड़क, नमक, बर्फ़, बटन, कमल। बच्चों, मैंने तीन अक्षर वाले शब्द का इस्तेमाल करके कुछ वाक्य बनाए हैं, देखते हैं। कलश छत पर रख, नहर पर चल, नमक मत चख, कलम पकड़ कर रख, बतख मत पकड़। एक बार फिर से देखते हैं। कलश छत पर रख, नहर पर चल, नमक मत चख, कलम पकड़ कर रख, बतख मत पकड़। इनमें हम तीन अक्षर वाले शब्द देखते हैं। कलश, नहर, नमक, कलम, पकड़, बतख, पकड़। और सारे दो अक्षर वाले शब्द है। इसका क्या मतलब है? हम वाक्य कैसे बना सकते हैं? जब हम शब्दों को मिलाएँगे। कौन से शब्दों को? दो अक्षर वाले, तीन अक्षर वाले या चार अक्षर वाले, तब हम वाक्य बनाएँगे। अब हम चार अक्षर वाले शब्द को दोहराएँगे। अ, च, क, न। अ एक अक्षर है, च एक अक्षर है, क एक अक्षर है, न एक अक्षर है। जब हमने इन अक्षरों को मिलाया तो क्या बना? अचकन। अचकन क्या है? शब्द। न, भ, च, र, नभचर। अ, ज, ग, र, अजगर। ब, र, ग, द, बरगद। प, न, घ, ट, पनघट। अ, द, र, क, अदरक। स, र, क, स, सर्कस। ख, ट, म, ल, खटमल। ब, र, त, न, बर्तन। प, ल, ट, न, पलटन। ग, र, द, न, गर्दन। ट, म ट, म, टमटम। अचकन, नबचर, अजगर, बरगद, पनघट, अदरक, सर्कस, खटमल, बर्तन, पलटन, गर्दन, टमटम। चार अक्षर वाले शब्द का इस्तेमाल करके मैंने कुछ वाक्य बनाए हैं, देखते हैं। अचकन पहन कर टमटम पर चढ़, खटमल मत पकड़, झटपट बरगद पर मत चढ़, सर्कस चल। एक बार फिर से देखते हैं। अचकन पहन कर टमटम पर चढ़, खटमल मत पकड़, झटपट बरगद पर मत चढ़, सर्कस चल। चार अक्षर वाले शब्द इनमें से कौन से हैं देखते हैं। अचकन, टमटम, खटमल, झटपट, सर्कस, बरगद।
तो वाक्य कैसे बनता है? जब हम शब्दों को मिलाते हैं, दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द, चार अक्षर वाले शब्दों को मिलाते हैं तो क्या बनता है? वाक्य।